नमस्कार, मेरा नाम विजय कश्यप है, मैं रंगमंच, टेलिविजन और फिल्म का भी नेता हूँ आजकल का जीवन, आजकल का जीवन इतना जिस्त जीवन हो गया है हमारा खान-पान, हमारा रहन सेहन, हमारी सोच, हमारी विचार, वो इतने प्रदूशित हो गया है कि उसमें जीवा आयरुवेद जैसी संस्था का होना बहुत आवश्यक है अब आप सोचेंगे कि मुझे जीवा आयरुवेद के बादे में कैसे पता चला वो मुझे स्वयम डॉक्टर प्रताब चोहान का प्रोग्राम देखने से पता चला मैं जब भी घर पे वोता हूँ मैं कोशिश करता हूँ कि उस प्रोग्राम को मैं मिस ना करूँ क्योंकि उसमें जो वो कुछ घरेलू तरीके बताते हैं बेमारियों से निपटने के लिए या जो बाकी दुसरी सला देते हैं वो अद्पुत हैं और डॉक्टर प्रताप चुहान मेरे साथ से जो मुझे लगता है एक बहुत ही ग्यानी बहुत ही विद्वान आहरुएद आचारे हैं और मैंने उनके बताय हुए नुस्खे शुरू किये तो मुझे खुद को अपने स्वास में अपने पाचन में अपनी तवचा में अपने उनकी बातें सुनकर अपने विचारों में बहुत सफाई मिली मैं उनका बहुत शुक्रगजार हूँ मैं बहुत शुक्रगजार हूँ कि वो एक ऐसी संस्था चला रहे हैं जो इंशिंट तरीके से जिस तरह से हमारे यहां उपचार हुआ करता था आहरुएद में वो उन्ही उसी विदा को उसी प्रणाली को लेकर चले हैं इंशिंट प commercials देखते हूँगे उन commercials में होता है यह दवा लीजए पेट साफ यह साफ हो साफ नहीं ऐसा नहीं होता उसका कारण क्या है । उसका कारण जानना बहुत ज़ुरूरी है कि उस शरीर में वो विकार आया तो क्यों आया और उस विकार को सही करने के लिए कौन सी दवा है जो सही काम करेगी डॉक्टर चुखान अक्सर अपने प्रोग्राम में पंच कर्मा की बात करते हैं तो मैंने जो वो सुना तो मेरा मन था, एक साल से मैंने मन बना लिया था क्योंकि मैं कुछ मेरी तचा में कुछ समस्चा आई थी जिसका मैं इलाज बॉम्मे में करवा रहा था उससे मुझे उतनी रहत नहीं मिल रही थी डॉक्र साथ का प्रोग्राम देखने के बाद मुझे ये प्रेणा मिली कि मुझे जीवा आगरवेद फरीदाबाद में पंच कर्म करवाने के लिए जाना है एक साल से मैं इसका कारेकम बना और मैं एक कसम तेरे प्यार की सीरियल कर रहा था तो मुझे समय नहीं मिल रहा था लेकिन जैसे ही महां से मुझे समय मिला तो मैं आठ दिन की चिकित्सा के लिए यहां आया हूँ आज आठवा दिन था और इन आठ दिनों में जिस तरह की चिकित्सा है जिस तरह का पंच कर्म मतला मुझे दिया गया है उससे मुझे बड़ा अच्छा मैसूस हो रहा है ऐसा लग रहा है शरीर बिलकुल हलका हो गया पाचन बिलकुल आपका नॉर्मल हो गया और कोई वजन नहीं लग रहा जैसे शरीर में कोई वजन नहीं है क्योंकि भारीपन जो आता है वो आपके पाचन के समस्याओं के वज़ा से आता है आपके जो अंदर विशैले, हम लोग ऐसा खाना खाते हैं, हम आज का हमारा जीवन इतना वेस्त हो गया है, हम अपने स्वास्त के लिए जरा भी समय नहीं निकालते हैं, ना एक्सराइज के लिए निकालते हैं, ना खान पान के बारे में ध्यान देते हैं, ये पिज़ा, बग मैं 66 साल काऊं, तो इन 66 सालों में जाहिर है, मैंने भी अपने बोड़ी को बहुत अब्यूस किया होगा, मैं सिगरिट भी पीता था, शराब भी पीता था, और ऐसा भुजन भी खाता था, तले हुए नॉन्वेज भी खाता था, मैंने सब बंद कर दिया था, मैंने सुनने के बाद में और पूर्णा में लेकि नहीं, ये नॉन्वेज अच्छी चीज नहीं है, ये शरीर को नुकसान देती, ये पचने में भी समय जादा लगाती है, तो आपके पाचन शक्ति को अपने समर्थ से पांच गुना जादा काम करना पड़ता है, तो इन सारी ची दिन का मैं आपके लिए एक डिजाइन कर रहा हूं, पंच कर्मा, तो मैंने पूरे विश्वास के साथ, क्योंकि आपका जब ट्रस्ट बन जाता है, डॉक्टर चवहान, प्रताप चवहान की बातचीत और उनका कारेकरम देखने के बाद इतना ट्रस्ट बन गया था जीवा निरिक्षन भी किया, डॉक्टर राहुल त्यागी के निरिक्षन को देखते हैं उनका नहीं, यह बिल्कुल सरी ट्रीटमेंट उनके डिजाइन किया आपके लिए, फिर उसी दोरान मुझे यह सोचना मिली कि जीवा आयरुवेद का, यहां फरीदाबाद में ही, करीब ही, बहुत बढ़ा विल्नस सेंटर खुनने जा रहा है, जिसमें बहुत सारी आधुनिक सोविधाएं होंगी, मुझे बहुत अच्छा लगा, मैं डॉक्टर चुवान को धन्यवाद करना चाहूँगा और उनको शुप कामनाओं के साथ एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि ऐसे केंदर सिर्फ फरीदावाद में ही नहीं, भारत के कोने कोने में खोले हैं, विश्व भर में खोले हैं, ताकि इनसान सेहत सेहत मन्द रह सके हैं, धन्यवाद.